आप सभी का स्वागत है सक्सेस KEY98 के चैनल के ऊपर। सुबह का आठ बज चुका है और आज संडे है, तो सभी का दिन बहुत बेहतर हो। कल का दिन कितना भी बेकार क्यों ना हो, किसी भी इंसान का डेली का दिन आप सभी के लिए अवसर लेकर आता है। तो हमेशा प्रयास करिए ना उस दिन को अपना बनाने का, ताकि एक एक दिन कर कर आने वाला भविष्य जो है वो आपका लिखे। और एक बात, करंट अफेयर को लेकर आपको रत्ती भर का भी टेंशन नहीं लेना है। वीकली करंट अफेयर रिवीजन करवा दे रहे हैं, ठीक है, फिर महीना खत्म होगा, महीना का रिवीजन करवा देंगे, लेकिन करंट अफेयर पढ़िएगा बहुत स्मार्ट तरीके से। 10 से 12 मिनट 15 मिनट डेली इतना ही करंट अफेयर पढ़ना है। इतना अच्छे से पढ़ो, वीकली रिवीजन कर लो, फिर मंथली रिवीजन कर लीजिए, करंट अफेयर का टेंशन है ही नहीं। और जो वीकली रिवीजन करवा रहे हैं वो कैसे, तो टॉपिक वाइज जो भी हफ्ता में पढ़ाए हैं टॉपिक वाइज पहले देखेंगे क्या क्या नियुक्ति हुआ है, खेल से प्रश्न क्या क्या बने हैं इस सप्ताह, इस सप्ताह पुस्तक कौन सा इंपॉर्टेंट आया है करंट अफेयर में, कितने पुरस्कार मिले हैं इस सप्ताह में, महत्वपूर्ण दिवस कौन सा है, महत्वपूर्ण जितने भी प्रश्न हैं, ये छह भाग में मैंने बांटा है वीकली करंट अफेयर को। तो एक एक टॉपिक को अच्छे से हम लोग कवर करेंगे। यहां पर सिर्फ अपने आप को जज करना है। डेली क्लास में तो आपको समझाते ही है करंट अफेयर को बहुत बारीकी से, वीकली करंट अफेयर में सिर्फ अपने आप को जज करना है। और इसका सारा पीडीएफ आपको सक्सेस KEY98 का टेलीग्राम के ऊपर डाल देंगे, तो वहां से जाकर फ्री में आप सभी डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो सिर्फ अपने आप को जज करना, कितना सही कितना गलत। चलो पहले देखते हैं इस हफ्ता में कितने इंपॉर्टेंट नियुक्ति की गई है, ठीक है। तो नियुक्ति से क्वेश्चन देखते हैं आप सभी का क्या क्या बना है इस सप्ताह। सिर्फ अपने आप को जज करना है। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारे सामने, बंडारू विल्सन बाबू को किस देश का भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? बताओ। विल, बंडारू विल्सन बाबू जो है वो भारत का राजदूत होंगे किस देश में? तो याद रखिएगा आपका ऑप्शन नंबर सी कोमोरोस। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या, फटाफट, भारत के ड्रग कंट्रोलर जनरल यानी डीसीजीआई का अगला अध्यक्ष जो है वो किसे नियुक्त किया गया है? जल्दी से इसका आंसर क्या होगा आप सभी का? Doctor VG Somani, option number A, ठीक। और आप सभी कमेंट करते रहना, क्योंकि ना यहां पर सिर्फ अपने आप को जज करना है बाबू, आप कितना आंसर सही दे पा रहे हैं, हफ्ता भर में आपने क्या पढ़ा है, दिल से पढ़ा है, या फिर ऐसा तो नहीं है ना कि डेली क्लास में सिर्फ आप नोट बनाते रह गए हैं पांच पन्ना छह पन्ना का, ऐसा नहीं, स्मार्ट तरीके से पढ़ना करंट अफेयर डेली सुबह में आठ बजे। अगला क्वेश्चन क्या है हमारे सामने, भारत में सभी मेटा ब्रांड, जो फेसबुक का ब्रांड है मेटा, उसके लिए सार्वजनिक नीति का नया निदेशक किसे नियुक्त किया गया बताओ? जितना भी पॉलिसी वगैरह बनता है फेसबुक के अंतर्गत, उसका पूरा डाटा कौन देखता है, उसका अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो बनाया गया आपका शिवनाथ ठुकरुल को, ऑप्शन नंबर हमारा ठुकराल, ऑप्शन नंबर हमारा सी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? तेल और प्राकृतिक गैस निगम का नया अध्यक्ष, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बाबू, ओएनजीसी का नया चेयरपर्सन कौन बना है? तो याद रखिएगा अरुण कुमार सिंह। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर? भारत के राष्ट्रपति के द्वारा चुनाव आयोग में चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आपको पता है ना, जो इलेक्शन कमीशन है उसके अंतर्गत कौन, तीन लोग को नियुक्त किया गया है। एक तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो कौन है, राजीव कुमार। उसके बाद एक इलेक्शन कमीशन भी है, कमिश्नर, वो कौन है आपका, तो अनूप चंद्र पांडे। एक को और नियुक्त किया गया जिनका नाम क्या है आपका, Arun Goyal, option number C. और चुनाव आयोग किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो अनुच्छेद 324 के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, कजाकिस्तान का राष्ट्रपति किसे नियुक्त किया गया है? तो कसियम जोमराट टोकायो, ऑप्शन नंबर हमारा डी। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? अनवर इब्राहिम को किस देश का राष्ट्रपति नियुक्त किया गया इस हफ्ता में? कहां का? तो मलेशिया, ऑप्शन नंबर आपका ए। और ये मलेशिया के दसवें प्रधानमंत्री जो है वो बने हैं कौन? तो आपका अनवर इब्राहिम। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? पाकिस्तान का नया सेना प्रमुख कौन बना है बताओ? तो पाकिस्तान का जो नया सेना प्रमुख बना है उनका नाम है आपका असीम मुनीर, ऑप्शन नंबर ए। तो जो इंपॉर्टेंट नियुक्ति है जो इस हफ्ता हुआ है वो टोटल क्वेश्चन कितना है हमारा, आठ। अब देखते हैं इसी हफ्ता में, पूरा नवंबर नहीं करवा रहे, वीकली Current Affairs रिवीजन करवा रहे हैं जो हफ्ता भर आपको पड़ा है। इस हफ्ता में इंपॉर्टेंट डेट्स, इंपॉर्टेंट दिवस से आपको क्या क्या क्वेश्चन देखने को मिला था। तो पहला क्वेश्चन हमारे सामने जो कि बहुत इंपॉर्टेंट, विश्व टेलीविजन दिवस हर साल 21 नवंबर को मनाते हैं। आपको पता होगा टेलीविजन का आविष्कार कौन किया था? कौन किया था? जे बेयर्ड। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बार एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा, महिलाओं के खिलाफ हिंसा के अनुमूलन के लिए किसे अंतरराष्ट्रीय दिवस कब मनाते हैं? आप बताओ। तो ये मनाते हैं हर साल 25 नवंबर को। बताए थे ना, डोमिनिक डोमिनिक गणराज्य में जो मीराबेल जो बहन है उनके ऊपर बहुत सारा अत्याचार हुआ था, तीन बहनों को मार दिया गया था, ठीक है। तो उनकी श्रद्धांजलि के रूप में ये दिवस हर साल मनाते हैं। सुबह का आठ बजे का Current Affairs देखोगे डेली ना, तो आपको हर क्वेश्चन क्लियर करवाते हैं। यहां पर सिर्फ अपने आप को जज करना है, जो भी हफ्ता में पढ़े हो उसको रिवीजन कर लो फटाफट। और यहां पर भी टाइम ज्यादा नहीं लेंगे, 25 से 30 मिनट, ठीक है। सिर्फ अपने आप को जज करना है बाबू, जितने लोग भी देख रहे हैं। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय काजू दिवस बहुत बार एग्जाम में पूछा, ये हर साल किस दिन को मनाते हैं? तो 23 नवंबर को, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर, लचित दिवस हर साल कब मनाते हैं? सराई घाट का युद्ध पता है ना, लड़ा गया था 1575 में मुगल के खिलाफ, मुगल को हरा दिया गया था अहोम के राजा के द्वारा। तो उनके पुण्यतिथि के रूप में मनाया जाता है हर साल। ये दिवस कब मनाते हैं आपका? 24 November को जो है वो मनाया जाता है असम में। कहां लड़ा गया था? तो आपका असम में। ये कहानी भी बहुत बेहतरीन है बाबू। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर? राष्ट्रीय दूध दिवस, नेशनल मिल्क डे कब मनाते हैं हर साल? तो 26 जनवरी। और सबसे ज्यादा दूध कहां पर होता है? तो उत्तर प्रदेश में, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, अब देख लेते हैं इस हफ्ता में गेम से क्या क्या क्वेश्चन हमको देखने को मिला है जिसको आपको रिवीजन करना है खेल से। तो सिर्फ अपने आप को रिवीजन करना है कि कितना हम सही दे पा रहे हैं, हफ्ता भर में हम क्या पढ़े, कितने ढंग से पढ़े, दिल लगाकर पढ़े हैं कि नहीं पढ़े, हफ्ता में सिर्फ अपना रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, आज का पहला क्वेश्चन क्या है खेल से हमारा? आपको पता है जो ओलंपिक होने वाला है और पैरा ओलंपिक कहां पर होने वाला? 24 वाला। तो भैया 24 वाला जो पैरा ओलंपिक होगा ना भैया, वो पेरिस में होने वाला है, ये सभी याद रखिएगा पहला बात। अच्छा, कोई भी खेल जब स्टार्ट होता है, शुरुआत होता है, तो एक शुभंकर रखा जाता है, मैस्कॉट, ताकि उसको शुभ माना जाता है, ताकि कोई भी अशुभ घटना ना घटे, बोलते हैं ना टोटका वगैरह। तो पेरिस, पेरिस ओलंपिक और पैरा ओलंपिक के लिए मैस्कॉट के रूप में क्या चुना गया है? तो याद रखिएगा Phrygian caps, option number C, ये एक टाइप का पंछी है बाबू। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? एशियाई कप टेबल टेनिस टूर्नामेंट में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? नाम याद रखिएगा, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है बाबू। कौन बनी है? Manika Batra, option number A. ये ओलंपिक में भी खेली थी लेकिन बाहर हो गई थी सेकेंड राउंड में। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? एटीपी फाइनल जीतने का खिताब किसको मिला है इस बार? कौन जीता है टेनिस प्रतियोगिता इस बार वाला, 22 वाला? आपको पता होगा भैया, क्या नाम है उनका, क्या नाम है स्पेन वाला? राफेल नडाल। हालांकि वो बाबू वो जीत तो गए थे, वो फाइनल में पहुंच भी गए, लेकिन पता नहीं क्यों फिर छोड़, फाइनल बोले सेमीफाइनल में नडाल जो है वो पहुंच गया था, किसको हराकर? कैस्पर रूड को हराकर, लेकिन चोट लग गया, इंजर्ड हो गया, फिर वो अपना नाम वापस ले लिए। फिर कैस्पर रूड जो है वो एंड्रे रुबलेव से खेले, उनको हराकर फाइनल में पहुंच गए, ठीक है। और फाइनल में पहुंचने के बाद नोवाक जोकोविक जो स्टार प्लेयर है टेनिस का, सर्बिया का, उन्होंने हरा दिया किसको? तो कैस्पर रूड को हरा दिया। तो कौन जीता था इस बार का प्रतियोगिता? तो आपका नोवाक जोकोविक। किसको हराकर? तो कैस्पर रूड को हराकर, याद रखिएगा ना। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर? किस स्टार फुटबॉलर के खिलाड़ी ने मैनचेस्टर यूनाइटेड से अपना सारा कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया है। हालांकि मैंने बताया भी था ना, जो मैनचेस्टर यूनाइटेड के जितने भी मैनेजमेंट है वो इनसे खुश नहीं थे, बहुत दिन से विवाद चल रहा था। लेकिन बोलते हैं ना, कोई विवाद जब छिड़ता है तो आहिस्ता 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 एक बार ना बम फट जाता है। तो वही बम फूट गया और अचानक क्या हुआ, वर्ल्ड कप के मैच के दौरान रोनाल्डो बोल दिए अब मैनचेस्टर यूनाइटेड से मैनचेस्टर यूनाइटेड से जितना भी कॉन्ट्रैक्ट था वो सब तोड़ दिए। तो कौन खिलाड़ी? तो आपका Cristiano Ronaldo, option number C. अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है बाबू, कतर में फीफा वर्ल्ड कप हो रहा है, आपको पता है ना, सऊदी अरेबिया अर्जेंटीना को हरा दिया है, आपको पता होगा। और कतर विश्व कप में भारत के तरफ से कौन गया था उद्घाटन समारोह में? तो भारत के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़। और अगला फीफा वर्ल्ड कप कहां पर होने वाला है? तो ये होने वाला है भैया आपका कनाडा, अमेरिका और मैक्सिको में। ये तीन देश में जो है वो आपका अगला विश्व कप जो है वो खेला जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, कौन सा देश 2023 में ओलंपिक ई स्पोर्ट, अब ई स्पोर्ट का नाम पता है ना, कोई भी सामान के आगे अगर ई लग जाए तो इलेक्ट्रॉनिक ऑनलाइन के माध्यम से, तो जितना भी ओलंपिक का गेम है उसको ऑनलाइन खेला जाएगा तरीके से। इसका उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो आपका सिंगापुर में, ऑप्शन नंबर हमारा सी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर, दक्षिण कोरिया में पंद्रहवां एशियाई एयर गन चैंपियनशिप में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? 28 पदक था, जिसमें भारत ने 25 गोल्ड जीत लिया है। ठीक है, तो भारत ने कितने जीते गोल्ड पदक? तो आपका ऑप्शन नंबर ए आपका 25। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या बोल रहा है, कौन सा फुटबॉलर पहला फुटबॉलर बन गया है जो विश्व कप में लगातार पांच बार खेला और पांचों बार कम से कम एक गोल जरूर मारा है? पांच बार लगातार खेला और कम से कम पांचों बार कम से कम हर विश्व कप में एक गोल तो जरूर मारा है। और ये पहला खिलाड़ी बन चुके हैं पुर्तगाल के Cristiano Ronaldo, option number B. ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, Formula One Abu Dhabi Grand Prix, बहुत इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा बाबू, ग्रैंड प्रिक्स का जितना भी प्रतियोगिता होता है इसको कम से कम अच्छे से देखना, यहां से क्वेश्चन पूछता है। तो अबू धाबी में जो कार रेसिंग गेम हुआ है कौन जीता है? तो मैक्स वर्स्टपन, ऑप्शन नंबर हमारा सी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या, अब देख लेते हैं इस हफ्ता में अवार्ड से लेकर क्या क्या क्वेश्चन बना है, और स्मार्ट तरीके से बाबू, क्योंकि अगर आप बोलोगे, अगर देखो एक बात, अगर कोई भी गलत आंसर देता है ना तो मुझे खराब लगेगा। क्यों खराब लगेगा? मैं आपको daily current affairs एक घंटा डेढ़ घंटा नहीं सुनाता हूं, आपको daily current affairs पढ़ाता हूं पंद्रह से सोलह मिनट, और इतने देर ही पढ़ाता हूं ताकि आप सभी के ऊपर current affairs का बोझ बहुत ना रहे, आपका कॉपी ना भरे। स्मार्ट तरीके से पढ़ो ताकि जो भी पढ़ रहे हो आपको बारीकी से चीज याद रहे। तो इस बार इस हफ्ते में कौन कौन सा पुरस्कार दिया गया, कौन कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहा अवार्ड से, उसको एक बार कवर कर लेते हैं। आप सिर्फ क्या करना है, आपको जज करना है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या, पहला बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट, गांधी मंडेला फाउंडेशन जिसका गठन 1999 में किया गया था, उसके द्वारा शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो दलाई लामा को, ऑप्शन नंबर हमारा बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर? अगला क्वेश्चन हमारे सामने, इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ये कहां पर हो रहा है? ये गोवा में हो रहा है। इसमें पर्सनैलिटी ऑफ द ईयर का पुरस्कार किसको गया है? तो चिरंजीवी को, ऑप्शन नंबर हमारा सी। दिख रहा है ना बाबू आप सभी को कि थोड़ा धुंधला दिख रहा है, मुझे नजर नहीं आ रहा है। एक मिनट रुक जाओ, धुंधला दिख रहा है क्या यार? कमेंट्स मुझे दिख गया, क्या क्लियर नहीं दिख। एक मिनट रुक जाओ यार। इसीलिए लाइव क्लास में ना धुनकी में पढ़ाने के जगह पर थोड़ा सा कमेंट देखना बनता है, मैं कमेंट से इग्नोर कर रहा था। हर आदमी जो कहता है आदमी वो सुनता है, भर आदमी मुसाफिर है, ठीक है, अब अब ठीक है ना बाबू, अब एक बार कमेंट कर तो दिख रहा है ना, कमेंट्स देखना बनता है बाबू। चलो अगला क्वेश्चन, अब क्लियर दिख रहा है। सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे को कहां पर god of guard of honour पुरस्कार सम्मानित किया गया है? तो सम्मानित किया गया पेरिस फ्रांस में, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने, थाईलैंड में आयोजित एक अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन में किस परिवार नियोजन में नेतृत्व के लिए एक्सेल पुरस्कार दिया गया है? बताओ, भारत को दिया गया है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर, भारत में संयुक्त राष्ट्र का सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार किसको दिया गया है? बताए थे ना, एक महिला है जो पिछले 20 साल से पंछियों को बचाने के लिए एक समूह बनाकर काम कर रही है। महिलाओं का पंछी बचाना बहुत जरूरी है। क्या नाम है उनका? तो उनका नाम है Purnima Devi Barman, option number A. अगला क्वेश्चन हमारे सामने, डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है इस बार? तो Ravi Kumar Sagar, option number D. Comment करते रहना बाबू, गलती मेरे से भी हो रहा है।
अभी दिख नहीं रहा था ना, तो क्या आपको प्रॉब्लम लग रहा है? कमेंट करते रहिएगा। अगला क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यार, एग्जाम में गारंटी बनेगा ये सब क्वेश्चन। साहित्य के लिए 2022 का जेसीबी पुरस्कार किसको दिया गया है? तो भैया खालिद जावेद को, ऑप्शन नंबर डी सी। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने, और इनके किस पुस्तक को दिया गया है ना, किस पुस्तक के लिए कमेंट करो। मैंने आपको डेली पढ़ाया है, ये तो वीकली रिवीजन करवा रहे हैं, कमेंट करिएगा खालिद जावेद को जो इस बार जेसीबी पुरस्कार दिया गया है उनके किस साहित्य के लिए, जल्दी से कमेंट करिए एक बार आप सभी। ठीक है, और एक चीज और कमेंट करो बाबू, पहला जेसीबी पुरस्कार कब दिया गया था, ये भी कमेंट करो आप सभी जितने लोग भी देख रहे हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, सुमित्रा चरत राम पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? 2022 का यह पुरस्कार किसे खाते में गया है? तो उमा शर्मा, ये एक कथक डांसर भी है। कथक कहां का डांस है भैया? तो उत्तर प्रदेश का। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस सरकार ने यह बोला है ना, सुशासन को बढ़ावा देने के लिए राज्य स्तर पर, जिला स्तर पर जो भी नौजवान अच्छा काम करेगा, राज्य को बढ़ावा देने के लिए उनको उस राज्य के द्वारा पुरस्कृत किया जाएगा। तो यह बोला गया है मनोहर लाल खट्टर की सरकार यानी हरियाणा के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अच्छा इस हफ्ता में एक सिर्फ बुक मिला है जो इंपॉर्टेंट है, नवंबर में तो बहुत बुक आया है, इस हफ्ता की बात कर रहे हैं क्योंकि हम लोग कवर कर रहे हैं वीकली करंट अफेयर। तो इस हफ्ता में एक बुक आया है आपका the world of family history. इस पुस्तक इस पुस्तक को किसके द्वारा लिखा गया है? तो साइमन सेबक के द्वारा, ऑप्शन नंबर हमारा डी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर, अब देखते हैं बाबू फटाफट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या क्या बना है इस वीकली करंट अफेयर में। ठीक है, इस वीकली करंट अफेयर में जो हफ्ता भर पढ़ाए आपको, इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या क्या बना है। टॉपिक वाइज तो पढ़ा दिए सारा, क्या क्या टॉपिक था। अब देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या क्या था, तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने अमर सरकार पोर्टल लॉन्च किया है ताकि सरकार जो है वो जनता का जो भी शिकायत है वो सरकार तक डायरेक्ट पहुंच पाए। इसके लिए अमर सरकार पोर्टल लॉन्च किया गया है त्रिपुरा राज्य सरकार के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हाथी अगर उस राज्य में मर जाएगी ना तो उसका भी हिसाब किताब होगा, उसका भी ऑडिट होगा, किस क्यों मरी, क्या कमी से मरी। तो ऐसा एक एक्ट लाया गया है किस राज्य सरकार के द्वारा? तो तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर बी। पेट दर्द कर रहा है सुबह सुबह यार, राइट वाला।
थ्री। अगला, कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने, कैम्ब्रिज डिक्शनरी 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 ने किस शब्द को 2022 का वर्ड ऑफ द ईयर चुना है? होमर। किसको? होमर को। ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, होमर क्या है भैया? वहां पर बेसबॉल खेलते हैं ना, उसी में इसका इस्तेमाल किया जाता है अमेरिका में। अगला क्वेश्चन यहां पर बोला है, कामेंग हाइड्रो पावर स्टेशन का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? मोदी जी के द्वारा। तो आपका अरुणाचल प्रदेश में। और एक कमेंट्स और कर कर बताओ, जो ये हाइड्रो प्रोजेक्ट पावर स्टेशन बना है ये किस दो नदी के ऊपर बना है, कराए हैं बताना आप सभी जल्दी से। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने दुनिया की पहली ड्रोन से वैक्सीन भेजा गया है पशु के लिए? पहली बार ऐसा हुआ है ना कि ड्रोन का प्रयोग कर कर जो पशु के लिए वैक्सीन आता है वो भेजा गया है, पहली बार ऐसा हुआ है विश्व में। तो ये कहां पर भेजा गया है? हैदराबाद की एक कंपनी के द्वारा भेजा गया है। किस राज्य में? अरुणाचल प्रदेश में, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या, किस राज्य सरकार ने हाल ही में बाजरा मिशन लॉन्च किया है ताकि बाजरा की उत्पाद जो है वो दोगुनी हो सके और किसान की आय भी दोगुनी हो सके, इसके ऊपर भी टारगेट रखा गया है और ये लॉन्च किया गया आसाम राज्य सरकार के द्वारा, ऑप्शन नंबर हमारा बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या इस हफ्ता का, यूरोपियन वर्क काउंसिल की स्थापना करने वाला पहला भारतीय कंपनी विप्रो बन चुका है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है बाबू, हाल ही में किस राज्य सरकार ने रामायण और महाभारत सर्किट बनाने का घोषणा किया है? ये क्या है भैया, समझाए थे ना, कौन सा? उत्तर प्रदेश, ये तो पता है, है क्या भैया, थोड़ा सुन लो। मान लो आप जाते हो अयोध्या घूमने, तो अयोध्या का जो मेन अयोध्या जहां मंदिर है, जहां मंदिर बन रहा है, तो वहां का एरिया, वहां का क्षेत्र तो विकास किया है, लेकिन अयोध्या के अगल बगल भी बहुत सारे गांव है, बहुत सारा एरिया है जहां पर घूमने लायक है, लेकिन वो विकास नहीं किया गया अभी। तो उसको भी विकास के क्षेत्र में लाया जाएगा ताकि पर्यटक को बढ़ावा, पर्यटन को बढ़ावा मिल सके। इसीलिए अगर आप मान लो, अगर आप जाओगे मथुरा ना, मथुरा में जाओगे तो वहां पर क्या लॉन्च किया जाएगा? श्री कृष्ण सर्किट। अयोध्या में जाओगे तो रामायण सर्किट। ठीक है, तो ऐसा सर्किट बनाने का फैसला किया गया उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस राज्य सरकार ने ना जो भी स्वतंत्रता सेनानी है उनकी पेंशन को दस हजार रुपए से बढ़ाकर बीस हजार रुपए प्रति महीना करने की घोषणा किया गया महाराष्ट्र राज्य सरकार के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी। जहां के ये कौन है, क्या बोलते हैं बाबू? मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, निम्नलिखित में से किसने अटलांटिक महासागर तल का पहला पहला मैप तैयार किया है? अटलांटिक महासागर के तल का पहला मैप तैयार किया गया है मारिया थारप के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 22 में भारत के रैंक क्या है, ये बताओ। मतलब भैया अरे टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में कौन कितना दूर तक पहुंच पा रहा है आज के डेट में, टेक्नोलॉजी को देखते हुए इस क्षेत्र में भारत का रैंक क्या है? भारत को स्थान दिया गया इकसठवां और एक नंबर पर है आपका अमेरिका। ठीक है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन हमारे सामने यहां पर, भारतीय सेना के द्वारा एकीकृत अग्नि शक्ति अभ्यास जिसका नाम दिया गया शत्रुनाश, ये किस राज्य में इसका अभ्यास किया गया? तो राजस्थान में, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन हमारे सामने यहां पर है, किस नौसेना के जहाज को उत्तर पश्चिमी अरब सागर में संयुक्त समुद्री बलों के नेतृत्व वाला ऑपरेशन, जिसका ऑपरेशन अभ्यास का नाम क्या है बाबू, एकदम याद रखिएगा, सी सौ टू। भारत का कौन सा नौसेना जाएगा यहां पर अभ्यास में भाग लेगा? तो याद रखिएगा INS Trikand, option number A. अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? सारंग, ये फिल्म महोत्सव है और इसका दसवां संस्करण का आयोजन किया गया है कहां पर? दक्षिण कोरिया में। और इस आयोजन में पहली जो फिल्म वहां पर दिखाई गई वो फिल्म थी आपका पद्मावत। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने, ई गवर्नेंस पर 25वां राष्ट्रीय सम्मेलन का विषय क्या था बताओ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ई गवर्नेंस के ऊपर जिसका 25वां संस्करण का आयोजन किया गया उसका थीम क्या था आप सभी का? Bringing citizen industry and government closer, option number हमारा ए। ठीक है, अगला क्वेश्चन बाबू हमारे सामने क्या है? नई दिल्ली में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला, आपको पता है ना जो इंटरनेशनल ट्रेड फेयर हो रहा है उसका आयोजन कहां पर हो रहा है? तो उसका आयोजन हो रहा है नई दिल्ली में। उस आयोजन में आप सभी का सरस आजीविका मेला का भी उद्घाटन किया गया उसी मेला के अंतर्गत। इसलिए भैया महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए, महिलाओं को रोजगार मिल पाए, महिलाएं अपने पैर पर खड़ी हो पाए, इसके लिए योजना का भी उद्घाटन उसी मेले में किया गया और इसका उद्घाटन किया गया गिरिराज सिंह के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? तमिलनाडु के किस गांव को राज्य का पहला जैव विविधता विरासत घोषित किया गया है? बताओ, एकदम याद रखिएगा, अरिता पत्ती। समझाए थे ना ये क्या है आप सभी को, क्या था भैया?
भैया एक ऐसा क्षेत्र ना जहां पर जीव जंतु हर प्रकार के वनस्पति वगैरह मिलते हैं, तो सरकार का फर्ज बनता है उस क्षेत्र को जो है वो बचा के रखे। वहां पर गुंडागर्दी, खनन मामला, खनन माफिया या फिर कोई वहां पर हड़प ना पाए, उस जमीन का पर्यावरण को दूषित ना कर पाए, ठीक है। तो उस क्षेत्र को बचाने का जो अधिकार जाता है सरकार कर्तव्य बनता है। तो सरकार जो है किस गांव को उस राज्य का पहला जैव विविधता विधाता घोषित किया गया है? तो अरितापत्ती। ये कहां पड़ता है बाबू? तमिलनाडु। वो तो दिया गया है ऊपर ऑप्शन नंबर ए तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर? संगई महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? मणिपुर में। याद रखिएगा संगई हिरण भी पाया जाता है आपका, याद है ना, संगई हिरण कहां पर? मणिपुर में। ये पूछता है बाबू। अगला क्वेश्चन हमारे सामने यहां पर, इंडो पैसिफिक रीजनल डायलॉग 22 का मेजबानी शहर कौन सा था? तो दिल्ली में इसकी मेजबानी हुआ है, ठीक है। पैसिफिक रीजन में जितना भी कार्य होगा, या मान लो कोई मुसीबत आ रहा है तो उससे कैसा निपटा जाए, पैसिफिक ओशन में कितना अवसर आएगा उसको कैसे भुनाया जाए, इन सबको लेकर एक मीटिंग होता है और इसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया है 22 वाला। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस शहर में वायुसेना का एयर फेस्ट 22 का आयोजन हुआ है? मतलब एयर एयरफोर्स का मेला, हवाई जहाज का कर्तव्य वगैरह दिखाएगी, ठीक है। तो एयर इंडियन एयर फेस्ट का आयोजन हुआ है नागपुर में, ऑप्शन नंबर हमारा आपका सी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर, भारत ने किस देश के साथ यंग प्रोफेशनल स्कीम शुरू किया है? हर साल तीन हजार वीजा जारी करेगी ये देश भारत के छात्रों के लिए, ताकि भारत के छात्र भी वहां पर जाकर काम कर सके और इसके लिए दोनों देश में संबंध भी अच्छा हो सके, इसीलिए यंग प्रोफेशनल स्कीम शुरू किया गया भारत और यूके के बीच में, यानी ब्रिटेन। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर बाबू, भारत सरकार ने जितने भी सरकारी बैंक है उस बैंक के जितने भी सीईओ और प्रबंध निदेशक है उनकी अवधि पांच साल से बढ़ाकर कितना कर दिया? दस साल। ऑप्शन नंबर हमारा डी, ठीक है। अब छब्बीस मिनट हो गया यार, साढ़े आठ बजने वाला है, नहाना भी है सुबह, ठंडा लग रहा है, नहाएंगे नहीं अभी बारह बजे के बाद। किस बैंक ने भारत का पहला स्टिकर आधारित डेबिट कार्ड लॉन्च किया? बताए थे ना, एक ऐसा डेबिट कार्ड लॉन्च किया जिसके ऊपर स्टिकर लगा हुआ है, और ये लॉन्च करने वाला भारत का पहला बैंक है आपका आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, ठीक है, आईडीएफसी, हाँ आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है आज का, यूनेस्को भारत अफ्रीका हैकथन उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय में जो है इसका आयोजन किया गया है? अमेरिका से बहुत सारे छात्र भारत में आएंगे, भारत के छात्र उनसे मिलेंगे, कल्चर को देखेंगे, जितने भी टेक्नोलॉजी वगैरह है सबके ऊपर ज्ञान आदान प्रदान करेंगे।
दक्षिण अफ्रीका और, लेकिन दक्षिण अफ्रीका से 26 देश आएगी, अफ्रीका रीजन से 26 देश आएगी, ठीक है। वहां के उस देश से कम से कम 600 से ज्यादा छात्र यहां पर आएंगे इस मीटिंग में, ठीक है। और इसका आयोजन किया गया है उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्धा विश्वविद्यालय में, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, भारत ने निम्नलिखित में से किस देश से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी पर ग्लोबल पार्टनरशिप की अध्यक्षता ग्रहण की है? ये चेयरपर्सन पहले कौन था इस संगठन का? फ्रांस। लेकिन अब कौन हो जाएगा? तो अब हो जाएगा भारत। तो भारत ने किससे ग्रहण किया है? फ्रांस से। और भारत ये भी बोला है, एक बार भारत के हाथ में अगर ये चेयरपर्सन चेयरमैन बन जाएगा भारत ना, अध्यक्ष इस संगठन का, तो उन्नीस सौ सत्तासी बिलियन डॉलर जो है भारत की अर्थव्यवस्था में बढ़ जाएगी 2035 तक। क्या है भैया? अरे नया नया रॉबर्ट, नया नया टेक्नोलॉजी जिस पर आजकल दुनिया चल रहा है शो ऑफ के ऊपर, उससे बढ़ावा होगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, गोल्डमैन सैक्स ने भारत के सकल घरेलू उत्पाद का जो पहले गणना किया था वो किया गया था 6.9%, लेकिन इन्होंने बोला नहीं ये गलत किया गया था। इन्होंने सुधार कर बोला जो भारत का जीडीपी दर रहने वाला है वो रहने वाला है 5.9%, ठीक है। चलो करवा दिए वीकली करंट अफेयर 70 क्वेश्चन लगभग लगभग आप सभी को आज। कम से कम लाइक कर देना आप लोग यार, एक तो लाइक कर सकते हैं ना, और क्या बोलूं। जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। सुबह सुबह ठंडा भी लग रहा है, और पीडीएफ डाल देंगे थोड़ी देर के बाद टेलीग्राम के ऊपर, डाउनलोड कर लीजिएगा। और मेरे लिए भी दुआ करिएगा भगवान भैया अच्छे रहे, स्वस्थ रहे आप।